स्लाम अले कुल्ण स्टूडेंट्स मैं हूं मुहमेच इश्पाक और ये हैं DIT फर्स सेमेस्टर की अपरेटिंग शिस्टम की क्लास फिछले क्लास में हमने पंक्षन अपरेटिंग सिस्टम और कंपोनेंट सापरेटिंग सिस्टम को काफी डिटेल में डिसकुस किया था आज हमारा जो टापिक है वो है अपरेटिंग सिस्टम की टाइपस वाट अपरेटिंग सिस्टम की टाइपस को हम डिसकस करेंगे operating system को दो टाइपस में classified किया गया है एक है journal purpose operating system और दूसरा है special purpose operating system जर्नली में बता देता हूँ कि journal purpose operating system वो operating systems होते हैं जो आप किसी भी काम के लिए computer पे इस्तेमाल कर सकते हैं मतलब जो हमारे आम computer systems में जो windows इस्तेमाल होते हैं उसे हम journal purpose operating system कहते हैं के जरी हम मुवी दे सकते हैं, सांग सुन सकते हैं, कोई आपिस वगेरा का काम कर सकते हैं, कालिज का काम कर सकते हैं, असाइमेंट्स बना सकते हैं, इंटरनेट सर्पिंग कर सकते हैं, इसके जरी हम कोई डाकुमेंट्स बना सकते हैं, उनकी प्रेंट्स ले सकते हैं, इसके जर जिस तरह हमारे जो आम computers हैं पी-सी हैं यह भी जर्नल पर्फस हैं मतलब यह हम आम जर्नल पर्फस के लिए इस्थेमाल करते हैं आम जिड़ी के जो काम हैं जो जरूरियाद हैं उसके लिए इस्थेमाल कर सकते हैं लाकिन special purpose operating system के लिए special computers ben होते हैं किस तरह के computer इस तरह आप लोगों ने ATM मशीन देगा होगा यह ATM की machine जो है यह एक special purpose computer है और इस में एक special purpose operating system इंस्टाल है लगा हुआ है उसके जरीए आप सिर्फ transactions कर सकते हैं transactions के इलावा उसके जरीए आप ना तो movie देख सकते हैं ना उस पर games केल सकते हैं ना किसी के साथ राबिदा कर सकते हैं मतलब communication कर सकते हैं क्योंकि वो special purpose है सिर्फ transaction करने के लिए आगे चलते देखते हैं journal purpose operating system हमारा जो पहला है उसको फिर दो categories में divide किया गया है journal purpose operating system may be further classified into the following types single user operating system और दूसरा है multi user operating system अब single user operating system और multi user operating system को further define करते हैं कि single user operating system में क्या होता है multi user operating system में क्या होता है single user operating system के नाम को आप देखे single user operating system मतलब वो अपरेटिंग system या वो window जो सिर्फ एक बंदे को एक वक्त पे इलाव करता है कि वो इसको यूज कर सके इसको हम single user operating system के दो The single user operating system usually a single processor and only one user can utilize their resources per processing For example MS-DOS this operating system can run only one program at a time and hence also called a single task system This system run on micro computer कहते हैं कि single user operating system वो होता है जिसमें एक single processor होता है और सिर्फ एक user को एक time पे processing करने के लिए इलाव करता है Single user सिर्फ at a time एक process जो है आपको process कर सकता है इसकी example इन्होंने Microsoft Dask का दिया हुआ है यह भी हमारे पास एक operating system है disk operating system DOS disk operating system हम इसको कहते हैं जिस पे एक user एक time पे सिर्फ एक program को process कर सकता है मतलब एक command को एक time पे आपके लिए process कर सकता है Single task को पर पाम करता है at a time और यह हमारा जो DOS है यह हमारे आम micro computer जो है इस पे काम करता है DOS की example मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ चलो कि DOS हमारे पास किस तरह गाम करता है यहां पे में window 8 है तो यह search की box पे मैं जाता हूँ यहां पे मैं लिखता हूँ cmd cmd मैंने लिख दिया है इसको enter press कर देता हूँ तो मेरे पास यह देगे यह DOS की window कुल गई है यहां पे इस DOS की window में मैं कोई command देता हूँ परसकरे मैं देता हूँ CLS clear screen वाला command यह मैंने दे दिया है तो देखें यह मेरे पास DOS की जो यह जो black window आप लोगों को नज़रा रही है यह clear हो गई है मतलब यह इस पे जो return text आ रहे थे वो clear हो गई है हमारे computer के अंदर जितने में directories बड़े हुए है यह हमारे पास इन्होंने open कर दिये है यह हमारी disk operating system है यहां पे जो मैं बात कर रहा था single user operating system की चलो मैं इसको इसको discuss नहीं करते क्योंकि हमारे पास जो exact command मैं रहे देता हूँ इसको ख़तम करने के लिए यह हमारे पास जो DAS है और Linux है Linux हम बात में पढ़ेंगे तीसरा पार्ट है हमारा तो यह तकरीबन same-same इसकी command जो है वो काम करता है अब बात करते हैं multi-user operating system की the system in which several users are allowed to use the computer simultaneously are called multi-user operating system thus this system support a number of users simultaneously these systems are usually designed for many and man-prem computers कहते हैं कि वो operating system वो windows जो एक टाइम पे मुखतलिब users को एक से ज्यादा users को different users को allow करता है कि वो computer को use कर सके simultaneously एक साथ simultaneously का मतलब वो दला है at the same time एक साथ वो अगर operating system को use करते हैं access करते हैं उसको उस पे काम कर रहे हैं तो हम उसको कहते हैं multi-user operating system और ये system जो है मैं example दे रहता हूँ banks की operating system की different banks आप लोगों ने देखे होंगे या मेरी account की balance मुझे जिक करके देखा दें या ATM पे आप जाएं अपनी ATM की काड़ आप पंच करें वहां पे आप अप अपनी transaction देखना जा रहे हैं तो अंदर जो साब बेटा हुआ है जो आपिसर बेटा हुआ है वह भी आपको वही system वही operating system इस्तेमाल करके आपको आपकी balance के बारे में information पहरा हैं लेकिन अगर आप ATM पे जाके वहां पे ATM बूद में वहां पे अपनी balance आप जिक करना जा रहे हैं तो वहां पे भी आपको balance शो हो रहा है इस मीन के जितने भी लोग banks के अंदर बेटे हुए या जितने भी लोग ATM यूज़ कर रहे हैं वो एक ही operating system को access कर रहे हैं उसे use कर रहे हैं तो यहां बात हो र अगर आप किसी भी branch में आप जाते हैं किशी भी शेर में आप जाते हैं वहां से आपको अपना data जो आप access करना जाते हैं, वो आपको दे सकते हैं, it means ये एक ही अपरेटिंग सिस्टम को यूज़ कर रहे हैं, पрахस्पोर्ट आप इसको देगें, वो भी एक ही अपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बटे हुए, पूरे पाकिस्तان में और उसी एक operating system को access कर रहे हैं उसमें data entry कर रहे हैं उसे data आपको provide कर रहा है तो यह हम multi user operating system की बात कर रहे हैं कि एक ऐसा operating system जो एक साथ बोड़ सारे लोग use कर सकते हैं मुतलिफ terms है हमारे पास यहां explain the following term जिसको हम explain करेंगे step by step नेक्स लेक्चर में इस पर बात होगी आज तक के लिए यही का भी है नेक्स लेक्चर में मुलाकत होगी एक नए टापक के साथ तब कि तब तब के लिए अल्ला अबेस